नमस्कार बच्चों, मेरा नाम है बिलाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी का हमारी आज की इस बेहतरीन सी क्लास में। हम लोग मुख्य तौर पर अपनी क्लास नाइन्थ के जो हमारे प्यारे बच्चे हैं उन सभी के साथ बात कर रहे हैं और कक्षा नाइन्थ के प्यारे बच्चों के साथ बात करते हुए दोस्तों हम लोग आप सभी के सामने प्रस्तुत कर रहे हैं पॉलिटिकल साइंस या फिर राजनीतिक विज्ञान से संबंधित एक बहुत ही इंटरेस्टिंग आपका अध्याय है जिसका नाम है संविधान निर्माण। ठीक है जी, तो चैप्टर का नाम है दोस्तों संविधान निर्माण और आप देखते हैं कि आपकी जो मुख्य तौर पर राजनीतिक विज्ञान या फिर जो आपकी पॉलिटिकल साइंस वाली पुस्तक है उसके अंतर्गत आप लोग इस चैप्टर को देखते हैं। मुख्य तौर पर ये जो हमारा पूरा का पूरा अध्याय है ये बहुत ही नई नई बातों को आप सभी के सामने रखेगा। सबसे पहले आप सभी के सामने ये सवाल जरूर आ सकता है कि भाई संविधान का मतलब क्या होता है, है ना। और अगर आप लोगों ने संविधान के मतलब को समझ लिया तो आपके लिए इस पूरे के पूरे अध्याय को समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। देखिए, संविधान एक प्रकार से आप देखते हैं कि एक बुक है या फिर एक पुस्तक है। जैसे आप सभी लोग स्कूल में जाते हैं, आप सभी के स्कूल के अंतर्गत आप लोग देखते हैं कि दोस्तों आपके कुछ रूल्स होते हैं, है ना, कुछ नियम होते हैं। और स्कूल के ये जो रूल्स और नियम होते हैं आप देखते हैं कि आपके स्कूल की डायरी होती है, उसमें लिखे रहते हैं कि सर्दी में कौन सी यूनिफॉर्म पहननी है, गर्मी में कौन सी यूनिफॉर्म पहननी है, उसी के साथ आपके फर्स्ट टर्म के एग्जाम कब होंगे, सेकंड टर्म के एग्जाम कब होंगे, यूनिट टेस्ट कब होंगे। हर एक प्रकार का जो आपके स्कूल का रूल होता है आप देखते हैं कि वो आपकी स्कूल की डायरी में लिखा होता है और उसी के आधार पर आपके स्कूल को चलाया जाता है। ऐसे ही आप देखते हैं कि दोस्तों जब देश को चलाने के लिए जो नियम बने होते हैं और ये सभी नियम एक किताब में या फिर एक पुस्तक में रख दिए जाते हैं तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, इसी को हम लोग संविधान कहते हैं। अंग्रेजी में इसको कॉन्स्टिट्यूशंस कहा जाता है। तो हम लोग अपनी आज की इस क्लास में मुख्य तौर पर यह समझेंगे कि जो हमारा प्यारा भारत देश था जो साल उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ और साल उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो जाने के बाद हमने देखा कि हमारे यहाँ पर हमें दो साल ग्यारह महीने और आप देखते हैं कि दोस्तों अट्ठारह दिन के बाद आप देखते हैं कि हमें हमारे देश का संविधान मिला। हमारे देश में लगभग दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिनों की मेहनत के बाद देश के नियम और कानून बनके तैयार होते हैं और उसके बाद फिर इस संविधान के बनने के बाद हमारे देश को इन्हीं संविधान के नियम के हिसाब से चलाया जाता है। हम लोग करेंगे क्या अपनी आज की इस क्लास में? हम लोग अपनी आज की इस क्लास में दोस्तों भारत के संविधान को समझने से पहले एक दूसरे देश की कहानी को आप सभी के सामने रखेंगे। और ये जो देश था इसकी कहानी कहीं ना कहीं भारत के जैसी ही थी। जैसे भारत के ऊपर आप लोग देखते हैं कि अंग्रेजों ने शासन किया था, जो देश या फिर जिस देश के बारे में हम लोग पढ़ेंगे उस देश के ऊपर भी आप लोग देखते हैं कि अंग्रेजों के द्वारा शासन किया गया था और यहां पर भी अंग्रेजों ने बड़े तौर पर आप देखते हैं कि लोगों को परेशान किया था, उनको बहुत ज्यादा अपमानित किया था, उनको उनका बहुत ज्यादा शोषण किया था। तो कौन सा है वो देश और उस देश के जरिए हम लोग संविधान निर्माण को आप सभी के सामने रखेंगे। तो मुख्य तौर पर अपनी आज की इस क्लास में हम लोग इन बातों को आपके सामने रखने वाले हैं।
सबसे पहले दोस्तों हम लोग इस बात को ही समझने की कोशिश करेंगे कि भाई संविधान का अर्थ क्या है। जैसे मैंने आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दी है, थोड़ी सी रूपरेखा आपके सामने रखी है, थोड़ा सा आइडिया आपको दिया है, इसको और बेहतरीन तरीके से इसकी परिभाषा को देखेंगे। इसके बाद हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करेंगे रंग भेद के बारे में। रंग भेद का मतलब क्या होता है दोस्तों? आप देखते हैं कि मनुष्य को मनुष्य के रंग के आधार पर आप देखते हैं कि जब भेदभाव किया जाता है तो उसी को रंग भेद कहा जाता है, है ना। तो अगर कोई व्यक्ति गोरा है, कोई दूसरा व्यक्ति जिसके स्किन का रंग, जिसके त्वचा का रंग आप देखते हैं या तो काला है या फिर सांवला है, और इसको उसके त्वचा के रंग के आधार पर आप देखते हैं कि डिस्क्रिमिनेट किया जाता है, भेदभाव किया जाता है, तो उसे ही रंग भेद कहते हैं। ये मुख्य तौर पर आप लोग देखते हैं कि दक्षिण अफ्रीका में हुआ करता था, और दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत आप लोग देखते हैं कि वहां के लोगों ने इसी रंगभेद नीति के खिलाफ आज़ादी की कोशिश करी, और ये आज़ादी उन्होंने अंग्रेजों से लेने की कोशिश करी, और इसी के लिए उन्होंने क्या किया दोस्तों, आज़ादी को प्राप्त करने के बाद संविधान बनाने की बात की, और संविधान को बनाने के लिए इन्होंने मुख्य तौर पर कौन कौन से प्रमुख कार्य किए, इसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले संविधान है क्या, रंगभेद किस देश में दिखा जिसे हम लोग दक्षिण अफ्रीका के तौर पर पुकार रहे हैं, दक्षिण अफ्रीका में आज़ादी की मांग किस तरीके से उठती है वो देखा। उसके बाद मुख्य तौर पर संविधान की जरूरत आखिर आती ही क्यों है। देश जब आज़ाद हो गया तो देश को ऐसे ही चला लो, क्या फर्क पड़ता है? नहीं, किसी भी तरीके को, किसी भी संस्था को, किसी भी अगर आप देखते हैं कि देश को चलाने के लिए नियम जरूर होने चाहिए। अगर आपके स्कूल के अंदर दोस्तों नियम नहीं होंगे तो आप लोग अपनी मर्जी से स्कूल जाएंगे, अपनी मर्जी से घर आ जाएंगे, है ना। जो रूल्स होते हैं, जब नियम बने होते हैं तो हर चीज बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से होती है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से होती है, ठीक है। तो ये हमारे बिंदु होंगे दोस्तों जिसको अपन लोग अपनी आज की इस क्लास में समझने वाले हैं। शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझने की कोशिश कर लेते हैं कि भैया जी संविधान से हमारा क्या तात्पर्य है। देखिए मुख्य तौर पर आप लोग देखते हैं कि संविधान क्या है दोस्तों। संविधान लिखित नियमों की एक किताब है या फिर एक पुस्तक है जिसके अंतर्गत आप देखते हैं कि जिसमें किसी भी देश के जो रहने वाले लोग होते हैं वो सामूहिक रूप से उन नियमों को मानते हैं, और संविधान जो होता है वो सर्वोच्च कानून होता है। अब अगर आप लोग भारत के संदर्भ में देखें, हमारे देश में अलग अलग जातियां हैं, धर्म है, भाषाएं हैं, लिंग है, समुदाय हैं, है ना, अलग अलग लोग अलग अलग धर्मों को मानने वाले दिखते हैं। लेकिन देश के अंतर्गत अगर आप लोग देखें कि ये सभी लोग क्या करते हैं, देश के बनाए जो नियम है उनको अपनाते हैं, उन्हीं नियमों के आधार पर अपनी जिंदगी को गुजारते हैं। अगर कोई नियमों को नहीं मानता तो उसको फिर दंड भी दिया जाता है। तो संविधान एक प्रकार से एक पुस्तक है, एक किताब है जिसके अंतर्गत देश को चलाने के नियमों को रखा जाता है। इन नियमों की वजह से ही देश का जो संचालन होता है, देश को चलाना बहुत ही आसान हो जाता है। देश के अंदर जो आपके बड़े बड़े अधिकारी लोग हैं, जो आपके बड़े बड़े पदाधिकारी लोग हैं, देश के राष्ट्रपति हुए, देश के प्रधानमंत्री हुए, राज्यों के मुख्यमंत्री हुए, राज्यों के उपराज्यपाल, राज्यपाल हुए, आपके क्षेत्र के आप देखते हैं कि आई ए एस अधिकारी हुए, इनकी क्या शक्तियां हैं, इनके क्या क्या काम हैं, ये सभी चीजें आप देखते हैं कि देश के संविधान में वर्णित की जाती है।
अच्छा, ये जो हमारा संविधान होता है दोस्तों, मुख्य तौर पर आप लोग देखते हैं कि ये लोगों के बीच और उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि सरकार के बीच, जो हमारी गवर्नमेंट होती है, जो हमारे नेता लोग होते हैं, उनके बीच में क्या करता है, एक प्रकार से संबंध बना के रखता है, है ना। अब भैया जी नेता लोग जब एक बार चुनकर आ गए, चुनाव के जरिए हमने नेता लोगों को चुन लिया, अब ये नेता लोग तो अपनी मनमर्जी से काम कर सकते हैं, कोई भी तरीके से क्या कर सकते हैं, देश को चला सकते हैं। नेता लोगों को किस तरीके से देश को चलाना है ये देश के संविधान ने बता दिया है, उसी आधार पर उन्हें देश को चलाना होता है, और अगर वो ऐसा नहीं करते तो नेता लोगों को फिर हटा दिया जाता है। तो मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि संविधान एक पुस्तक है जिससे किसी भी देश में रहने वाले लोगों को आप देखते हैं कि उसके अंतर्गत देश को सुचारू रूप से चलाया जाता है। ये भारतीय संविधान की आप देखते हैं दोस्तों की प्रिंट आपके सामने रखा गया है, और इसके जरिए आप देखते हैं कि संविधान जो देश के अंतर्गत रहने वाले लोग होते हैं उनके बीच में और सरकार के बीच में एक प्रकार से संबंध को बनाता है। बढ़ते हैं आगे, यहां पर हम लोग डिस्कशन करेंगे रंग भेद के बारे में। भैया जी ये रंग भेद क्या है? देखिए रंग भेद मुख्य तौर पर क्या है दोस्तों, नस्लीय भेदभाव, है ना। नस्ल के आधार पर जब क्या किया जाता है, किसी व्यक्ति से भेदभाव किया जाता है, तो इसी को हम लोग रंग भेद के नाम से पुकारते हैं। यानी कि अगर कोई गोरा व्यक्ति किसी काले व्यक्ति के साथ मुख्य तौर पर उसके रंग के आधार पर भेदभाव करता है, या फिर अगर कोई काला व्यक्ति किसी गोरे व्यक्ति से यह कहे कि भैया जी हमारी जो स्किन का कलर है, हमारी जो त्वचा का रंग है वो तो अच्छा है और जो दूसरे लोग हैं वो बेकार हैं और उनको अधिकार नहीं मिलने चाहिए, यही रंगभेद की नीति कहलाती है। और ये जो रंगभेद था ना दोस्तों, ये मुख्य तौर पर हमें कहां दिखता है, ये हमें दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत दिखता है। जैसे हमारे प्यारे भारत देश के अंतर्गत अंग्रेजों ने कब्जा किया हुआ था, कुछ इसी तरीके से आप लोग देखते हैं कि जो दक्षिण अफ्रीका देश है इस पर भी अंग्रेजों ने कब्जा किया हुआ था। और इस देश के अंतर्गत आप देखते हैं कि अंग्रेजों ने रंग के आधार पर लोगों को क्या किया था, बांटा हुआ था। अंग्रेज खुद गोरे थे तो वो अपने आप को उच्च मानते थे, और यहाँ के जो लोकल लोग थे, जो अश्वेत लोग थे, है ना, यहां पर दो शब्दों को हम लोग प्रयोग करेंगे दोस्तों। एक शब्द कहलाता है श्वेत। श्वेत का मतलब क्या होता है दोस्तों? श्वेत का मतलब होता है गोरे लोग, ठीक है, जो लोग व्हाइट होते हैं। और एक और शब्द यहां पर प्रयोग किया जाएगा जिसे कहा जाता है अश्वेत लोग, जिसका मतलब होता है काले लोग, या फिर हम लोग जिन्हें ब्लैक पीपल के नाम से जानते हैं। तो दक्षिण अफ्रीका की जो अधिकतर जनसंख्या थी आप देखते हैं कि दोस्तों वो अश्वेत थे, लेकिन आप देखते हैं कि जो अंग्रेज लोग जब वहां पर पहुंचते हैं तो ये लोग उन पर कब्जा कर लेते हैं और फिर उनके रंग के आधार पर क्या किया जाता है दोस्तों, मुख्य तौर पर उनको परेशान किया जाता है। और जब वहां पर फिर आप देखते हैं कि अंग्रेज लोग बसना शुरू हो जाते हैं तो दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत क्या किया जाता है, यूरोप के जो गोरे लोग थे, ब्रिटेन के लोग हुए, फ्रांस के गोरे गोरे ये जो लोग थे, ये मुख्य तौर पर क्या करते हैं, दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत वहां के जो मूल निवासी रहे थे उनसे बहुत ज्यादा भेदभाव करते हैं। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, इसी को हम लोग रंग भेद के नाम से पुकारते हैं।
अब मुख्य तौर पर दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत रंगभेद की शुरुआत कब से हुई, यहां पर ये लोग हम लोग इस बिंदु को समझने की कोशिश करते हैं। यहां पर आप लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, ये सभी के सभी लोग अश्वेत लोग हैं, यानी कि आप देखते हैं कि ये सभी के सभी लोग ब्लैक लोग हैं, है ना, ब्लैक लोग हैं, यानी कि दक्षिण अफ्रीका के मूल निवासी हैं। तो भाई हुआ क्या था, आप देखते हैं दोस्तों कि सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में, सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी का मतलब कि सन सोलह सौ और सन सत्रह सौ के आसपास, है ना, सन सोलह सौ से सन सत्रह सौ के आसपास, है ना, ये जो आपको दो दो सौ सालों की पूरी की पूरी कहानी दिख रही है, सन सोलह सौ से सन सत्रह सौ के आसपास आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर ये जो पूरी काल अवधि रही, इसमें आप देखते हैं कि व्यापार करने के लिए जो यूरोप के बड़ी बड़ी कंपनियां थी ना, वो दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत पहुंचती हैं और दक्षिण अफ्रीका के जो लोग थे ना, उनको गुलाम बनाया जाता है, है ना। आप लोगों ने बहुत सी मूवीज में, बहुत सी कहानियों में देखा होगा कि लोगों को पुराने समय के अंदर गुलाम बना लिया जाता था। जैसे आप देखते हैं कि अगर आप जाएं बाजारों में आज के समय पर जिस तरीके से जानवर बिकते हैं, है ना, वैसे ही आज से लगभग तीन सौ साल पहले, चार सौ साल पहले अगर आप पीछे चले जाएं तो मनुष्य मनुष्य को खरीदा करता था। आप देखते हैं कि जो ये हमारे अश्वेत लोग थे, इनको बेचा जाता था और इनको एक तरीके से गुलामों के तरीके से रखा जाता था। गुलाम का मतलब कि इनके कोई अधिकार नहीं है, इनकी कोई जिंदगी नहीं है, जो इनका मालिक है जिस तरीके से इनको जिंदगी गुजारने को कहेगा उस तरीके से इनको गुजारनी पड़ेगी। तो बड़े स्तर पर आप देखते हैं कि यूरोप के बड़े बड़े देश जो थे वो दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत पहुंचते हैं और यहाँ के लोगों को गुलाम बनाते हैं। और फिर आप देखते हैं कि यहाँ पर काफी संख्या में क्या हो जाते हैं, जो गोरे लोग थे, यूरोप के जो गोरे लोग थे वो यहाँ पर भी बसना, दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत बसना ही शुरू कर देते हैं। और इसी के साथ साथ क्या होता है दोस्तों कि जब ये जो श्वेत लोग थे, ये जो गोरे लोग थे, जब ये दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत बस जाते हैं तो श्वेत लोगों में और अश्वेत लोगों के बीच में क्या होने लगता है दोस्तों, एक प्रकार से आप देखते हैं कि टसल होने लग जाती है। एक प्रकार से जो गोरे लोग थे वो अश्वेत लोगों को, जो हमारे थे, इनको दबाना शुरू कर देते हैं, काले लोगों को दबाना शुरू कर देते हैं और उनके आधार उनसे भेदभाव करते हैं, उनको बहुत हीन मानते हैं, उनको बहुत बेकार मानते हैं। और यहीं से आप देखते हैं कि दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत रंगभेद की शुरुआत हो जाती है। तो जो दक्षिण अफ्रीका के लोकल लोग थे, जो वहां के वास्तविक लोग थे, उनको अपने ही देश के अंदर अधिकार नहीं दिए जाते हैं, ये बाहर से आए हुए यूरोपीय लोग इनके देश के ऊपर कब्जा करने लग जाते हैं। ठीक है, आगे की कहानी देखते हैं। अब मुख्य तौर पर दोस्तों हम यहां पर देखते हैं कि ये जो रंगभेद की नीति थी, इसके अंतर्गत क्या हुआ, जो अश्वेत थे ना, जो अश्वेत मतलब जो हमारे ये काले लोग थे, जो ब्लैक लोग थे, उनके ऊपर बहुत ज्यादा प्रतिबंध लगा दिया गया था, है ना। और क्या गलती है इन अश्वेत लोगों की? कोई गलती नहीं है भाई, कोई गुनाह नहीं है, बस इनका इनको इनकी गलती यह है कि इनका रंग काला है। सिर्फ रंग के आधार पर आप देखते थे कि ये जो गोरे लोग थे, ये जो श्वेत लोग थे, ये अफ्रीका के अश्वेतों के साथ बहुत बुरा बर्ताव कर रहे थे। आप देखते थे कि जो गोरे लोग थे, इन्होंने ये कहा था कि भैया जी हमारी बस्तियों में आने की इजाजत नहीं है। देश किसका है ये? ये देश किसका है? क्या ये यूरोप के लोगों का देश था? भाई ये तो अश्वेतों का, अफ्रीकी अश्वेतों का देश था ना। लेकिन आप देखते हैं कि अपने ही देश के अंदर इन लोगों को आप देखते हैं कि जो गोरे लोगों ने अपनी बस्तियां और कॉलोनियां बनाई थी, ये कह दिया था कि तुम हमारी कॉलोनी के अंदर नहीं आओगे।
उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि परमिट होने पर ही आप देखते थे कि वहां पर काम करने जा सकते थे। हाँ, अगर आपको आना है, ये कह दिया गया था। पहली बात तो ये थी कि कोई भी व्यक्ति जो अश्वेत है, जो काला है, वो अंग्रेजों की या फिर गोरे लोगों की कॉलोनीज में नहीं जाएगा। हाँ, अगर किसी को बुलाया जा रहा है, अगर कोई आ रहा है तो उसके पास परमिट होना चाहिए। परमिट का मतलब कि उसके पास आज्ञा होनी चाहिए। जैसे आप लोग अपने स्कूल के अंदर आप देखते हैं कि किसी पीरियड में आप जब स्कूल के बाहर जाते हैं या फिर आप अपने पीरियड के अंतर्गत आप देखते हैं कि दोस्तों आप लोग वॉशरूम जाते हैं तो आपको एक कार्ड दिया जाता है मॉनिटर के द्वारा, है ना। तो ऐसे ही आप देखते हैं कि जो अफ्रीका था वहां पर भी ये कहा जा रहा है कि अगर कोई अश्वेत लोग हैं और वो मुख्य तौर पर क्या करना चाहते हैं, गोरों की कॉलोनी में आएंगे तो उनके पास परमिशन कार्ड होना चाहिए, उसी के आधार पर वो वहां पर सिर्फ काम करने के लिए आ सकते हैं। और ये जो काले लोग हैं या फिर ये जो अश्वेत लोग हैं, गोरों लोगों के लिए आरक्षित स्थानों पर नहीं जा सकते। यानी कि गोरे लोगों ने दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत कुछ जगहों को, बहुत से जो इलाके थे, कह दिया था कि सिर्फ ये गोरे लोगों के लिए ही, पूरे तौर पर गोरे लोग ही इन इलाकों में रहेंगे और इन इलाकों के अंतर्गत पूरी जिंदगी को गुजारेंगे। और इनमें से आप देखते थे कि गोरे लोगों के गिरजाघर भी सम्मिलित थे। तो धर्म को भी आप लोग देखते हैं कि इन लोगों ने काले गोरों के आधार पर बांट दिया था। इन यूरोपीय लोगों ने यह कह दिया था कि जो गिरजाघर है, यानी कि जहां पर चर्च, जहां पर भगवान का आप देखते थे कि नाम पुकारा जाता था, वहां पर कह दिया कि सिर्फ ये गोरे लोगों का ही है, यहां पर अश्वेत लोग बिल्कुल नहीं आएंगे। और इसी बात को लेकर आप देखते हैं कि जब ऐसी चीजें अश्वेतों के साथ हो रही थी तो अश्वेतों को संगठन बनाने और इस भेदभाव का विरोध करने का भी कोई अधिकार नहीं दिया गया था। अश्वेत लोगों को, काले लोगों को दबाया जा रहा है, उन्हीं को उन्हीं के देश में कोई अधिकार नहीं दिया जा रहा, उनको गोरे की कॉलोनी में नहीं जाने दिया जा रहा। उन उन अश्वेत लोगों को आप लोग देखते हैं कि उनको भगवान के गिरजाघरों में जाने की आज्ञा नहीं मिल रही है। और मुख्य तौर पर अगर वो इस बात का विरोध करना चाहे, संगठन बनाना चाहे, तो उनको ये भी आज्ञा नहीं दी गई थी। तो पूरे तौर पर ये जो नीति थी, ये कैसी नीति थी दोस्तों? ये रंग भेद की नीति थी कि रंग के आधार पर लोगों के साथ बहुत बड़े तौर पर आप देखते हैं कि भेदभाव किया जा रहा था। धीरे धीरे समय गुजरता है और उसके बाद आप लोग देखते हैं कि मुख्य तौर पर एक संगठन बनता हुआ हमें दिखता है कि दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत क्या आता है दोस्तों, आप लोग देखते हैं कि भैया आजादी की मांग उठने लग जाती है। ये बहुत गलत हो रहा है कि ये अफ्रीका के अंतर्गत अश्वेतों को, काले लोगों को जो दबाया जा रहा है, ये बहुत गलत है। और आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर अफ्रीका के अंतर्गत क्या उठता है दोस्तों, आजादी की मांग उठती है। और अफ्रीका के अंतर्गत आप देखते हैं कि नेशनल कांग्रेस के झंडे तले एक, एक पार्टी बनती है जिसका नाम था अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस। और इसके तहत आप लोग देखते हैं कि जो वहां के दक्षिण अफ्रीकी लोग थे वो साल उन्नीस सौ पचास से ही क्या करने लग जाते हैं, अंग्रेजों के खिलाफ आजादी की लड़ाई शुरू कर देते हैं। और फिर ये लड़ाई काफी लंबे समय तक चलती है। और आप देखते हैं कि दोस्तों छब्बीस अप्रैल है ना, आप क्या देखते हैं दोस्तों, छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को आप देखते हैं कि जो हमारा साउथ अफ्रीका है, है ना, जहां से एबी डिविलियर्स आता है, अगर आपने क्रिकेट को देखा होगा, है ना। तो आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर दोस्तों के छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को आप देखते हैं कि दक्षिण अफ्रीका को क्या दिया जाता है, आज़ादी प्राप्त होती है और इस देश का फिर एक अपना झंडा बनता है। तो ये लोग काफी लंबे समय से क्या करते हैं दोस्तों, आज़ादी की लड़ाई की कोशिश करते हैं। पहले तो इनको अधिकार ही नहीं दिए जा रहे। शुरुआत के समय में आप देखते हैं कि इनको गुलाम बना लिया, इनके यहाँ पर कब्जा कर लिया, इन्हीं की ज़मीन पर घर बना लिए, इन्हीं की ज़मीनों पर गिरजाघर बना लिए और इन्हीं के संसाधनों का प्रयोग किया जा रहा है और इनको कोई अधिकार नहीं दिया जा रहा और इनको कोई संगठन बनाने का भी अधिकार नहीं दिया गया। साल उन्नीस सौ पचास आते आते अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस एक संगठन बनता है जो अफ्रीकियों के लिए आज़ादी की मांग की कोशिश करता है। नाइनटीन फिफ्टीज़ में लड़ाई शुरू होती है आज़ादी की मांग, और फिर साल उन्नीस सौ चौरानवे में छब्बीस अप्रैल को अफ्रीका क्या बनता है दोस्तों, एक आज़ाद देश और एक लोकतांत्रिक देश के तौर पर जाना जाता है। लोकतांत्रिक मतलब कि अब जो अफ्रीका को चलाया जाएगा वो लोकतंत्र के हिसाब से चलाया जाएगा। उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि जो यूरोपीय अल्पसंख्यक लोग थे उन पर क्या किया जाता है, गोरों की सरकार स्थानीय काले लोगों पर अत्याचार करती रही। मुख्य तौर पर आप देखते थे कि जो यूरोप के अंतर्गत, अफ्रीका के अंतर्गत, अब जैसे हम देखते हैं कि आज़ादी की घोषणा होने लग जाती है, क्या अफ्रीका के अंतर्गत पूरे लोग जो थे वो काले थे? ऐसा नहीं था दोस्तों। आप सभी को पता है कि अफ्रीका के अंतर्गत गोरे लोग भी थे और ये जो गोरे लोग थे इन लोगों ने कहीं ना कहीं आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर इन काले लोगों पर बहुत ज़्यादा अत्याचार किए थे। अच्छा, इसी वजह से आप लोग देखते हैं कि ये जो अत्याचार किए जा रहे थे और ये जो आज़ादी की लड़ाई होती है, कोई ना कोई तो नेता रहा होगा दोस्तों। जैसे भारत के अंतर्गत हम गांधी जी को देखते हैं, हम सुभाष चंद्र बोस को देखते हैं, ऐसे ही दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत आप देखते हैं कि एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है नेल्सन मंडेला। भाई ये जो नेल्सन मंडेला थे वो ये कहते हैं कि भैया ये जो देश को आज़ादी मिलेगी वो तो हम ले लेंगे, उसी के साथ साथ ये जो रंग के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है, ये जो त्वचा के रंग के आधार पर आप देखते हैं कि भेदभाव किया जाता है, इसको पूरे तौर पर क्या करना होगा, समाप्त करना होगा। तो अफ्रीकी आज़ादी की लड़ाई नेल्सन मंडेला जी के द्वारा ली जाती है, जिसमें वो देश को आज़ाद कराने और उसी के साथ साथ रंग भेद की जो ये नीति थी इसको खत्म करने की बात करते हैं। आप देखते हैं कि जो अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस थी इसके झंडे तले, यानी कि इसी संगठन के बुलावे पर जो गोरे लोग थे, जो अंग्रेज थे, उनके विरुद्ध में क्या किया जाता है, मजदूर संगठन और कम्युनिस्ट पार्टियां भी शामिल हो जाती हैं। तो अलग अलग राजनीतिक दल अफ्रीका के अंतर्गत हुआ करते थे। ऐसा थोड़ी था कि सिर्फ अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस थी। अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस के अलावा आप लोग देखते हैं कि बहुत सारे मजदूरों के भी संगठन हुआ करते थे। तो ये मजदूर जो थे ये भी परेशान थे अंग्रेजों से। बहुत सी कम्युनिस्ट विचारधारा, कम्युनिस्ट एक विचारधारा है जो मुख्य तौर पर चीन से आपको पैदा होती हुई दिखती है, रूस के अंतर्गत आपको पैदा होती हुई दिखती है। तो इस विचारधारा से जो प्रभावित लोग थे वो भी आपको दिखता है अफ्रीका में थे। तो ये लोग भी क्या करते हैं, ये लोग भी अंग्रेजों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करते हैं। तो अफ्रीका के अंतर्गत जो अलग अलग राजनीतिक समूह थे वो लोग मुख्य तौर पर क्या करने लग जाते हैं, वो लोग इकट्ठे होने लग जाते हैं। तो देश जो था अलग अलग समूहों में बटा हुआ था। आप देखते हैं कि देश का ये जो पूरा समूह था अब ये इकट्ठा होने लग जाता है। और फिर आप देखते हैं कि साल उन्नीस सौ चौरानवे में चुनाव की घोषणा की जाती है। भाई चुनाव होंगे ये घोषणा की जाती है, और जिसमें आप देखते हैं कि जो लोकप्रिय अफ्रीकी नेता थे नेल्सन मंडेला, इनकी जीत होती है। और उसी के साथ आप देखते हैं कि स्वतंत्र दक्षिण अफ्रीका का पहला राष्ट्रपति उनको चुना जाता है, है ना। तो कुछ इस प्रकार से आप देखते हैं कि अंग्रेजों को जिस तरीके से वो शासन चला रहे थे, है ना, उसमें किसी भी काले लोगों को शासन में नहीं दिया गया। साल उन्नीस सौ पचास से पहले अंग्रेज शासन तो चला रहे थे अफ्रीका में, लेकिन किसी भी अश्वेत को शासन में शामिल नहीं किया गया। इसी का विरोध नेल्सन मंडेला और उनकी पार्टी कर रही थी। उसी के साथ कम्युनिस्ट विचारधारा के लोग, मजदूर लोग भी जुड़ते चले गए। साल उन्नीस सौ चौरानवे में होते हैं इलेक्शन, इसके अंतर्गत बड़े लेवल पर हमारे नेल्सन मंडेला जीतते हैं और इसी के साथ दक्षिण अफ्रीका को, साउथ अफ्रीका को मिलती है आज़ादी। और उसी के बाद राष्ट्रपति बनते हैं वो देश के पहले स्वतंत्र राष्ट्रपति और देश के पहले अश्वेत राष्ट्रपति भी इनको बनाया जाता है। तो ये हैं हमारे प्यारे नेल्सन मंडेला जी, ठीक है। अब भैया जी नेल्सन मंडेला जो जी थे, आप देखते हैं कि दोस्तों इन पर क्या किया जाता है, इन पर देशद्रोह पर देशद्रोह का मुकदमा चलाया जाता है। कि जब आप देखते हैं कि साल उन्नीस सौ पचास के आसपास आप लोग देखते हैं कि आज़ादी की लड़ाई शुरू हो गई थी, तो क्या ये गोरे लोग आसानी से आज़ादी दे देंगे? नहीं। जब इन्होंने देखा कि नेल्सन मंडेला और इनके साथी लोग और उनकी नेशनल अफ्रीकी कांग्रेस जो ये पार्टी है ये खड़ी हो रही है, तो नेल्सन मंडेला के ऊपर आप लोग क्या देखते हैं कि दोस्तों इन्हीं पर केस कर दिया। नेल्सन मंडेला के ऊपर ही क्या कर दिया कि तुम देश के खिलाफ काम कर रहे हो। आप देखते हैं कि ये केस इनके ऊपर शुरू कर दिया और नेल्सन मंडेला और उनके सात अन्य साथियों को क्या कर दिया गया, उन्नीस सौ चौंसठ में, उन्नीस सौ चौंसठ में देश में रंगभेद से चलने वाली शासन व्यवस्था का विरोध करने के लिए आजीवन कारावास की सजा दी गई। आप देखते हैं कि दक्षिण अफ्रीका में जब दक्षिण अफ्रीका आज़ाद नहीं हुआ था तो उस समय शासन में सिर्फ अंग्रेज लोग ही हुआ करते थे, अंग्रेज लोग ही पूरे देश को चला रहे थे और ये गलत तरीके से अफ्रीका को चलाते थे, काले लोगों के साथ बहुत भेदभाव करते थे। मुख्य तौर पर आप लोग देखते हैं कि समय गुजरता चला गया और साल उन्नीस सौ चौंसठ में आप लोग देखते हैं कि नेल्सन मंडेला और उनके साथियों पे कह दिया गया कि ये जो गोरे लोग जिस तरीके से सरकार को चला रहे हैं ये गलत है। जब इसका विरोध नेल्सन मंडेला ने किया तो इनको और इनके साथियों को क्या कर दिया गया दोस्तों, पूरी जिंदगी जेल में गुजारने की बात कह दी गई कि इनको हमेशा के लिए जेल में डाल दिया जाए। और इनको फिर क्या किया गया दोस्तों, अट्ठाईस सालों तक दक्षिण अफ्रीका में रोबन द्वीप, रॉबन आइलैंड कर कर होता था, वहां पर इन्होंने अपनी जिंदगी की गुजारे, है ना। तो देश की आज़ादी के लिए मर मिटने वाला ये जो व्यक्ति था, आप देखते हैं कि इनको नाइनटीन सिक्सटी फोर में पकड़ लिया गया और फिर ये जेल से ही क्या करते रहे, अपने साथियों का मार्गदर्शन करते रहे, उनको बताते रहे कि किस तरीके से शासन को आगे बढ़ाना है, है ना। और फिर इस तरीके से आप देखते हैं कि शासन की बात होती रही, धीरे धीरे समय गुजरता चला गया और फिर लोगों में समझ पैदा होती है। और फिर नाइनटीन नाइंटी फोर में जो चुनाव होते हैं उसके बाद नेल्सन मंडेला जी देश के पहले अश्वेत राष्ट्रपति बनकर आगे आते हैं। इसी समय आप देखते हैं कि जब इनको जेल में डाल दिया गया था नेल्सन मंडेला जी को, तो ये मुख्य तौर पर क्या करते हैं दोस्तों, अपने जितने भी इनके एक्सपीरियंस रहे थे उस पर लेकर एक किताब भी लिखते हैं जिसका नाम जिसका नाम रखा जाता है the long walk the long walk to, है ना, लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम। क्या कहा जाता है दोस्तों, the long walk to freedom इस पुस्तक का नाम रखा जाता है।
एक लंबी दौड़ आज़ादी के लिए इस पुस्तक का नाम इसको रखा जाता है, जो नेल्सन मंडेला के द्वारा जेल में ही लिखी जाती है। ठीक है, अब इसके साथ साथ आप लोग देखते हैं कि अब नाइनटीन नाइंटी फोर में यहाँ तक तो हमने समझ लिया कि क्या पूरा का पूरा घटनाक्रम रहा। बड़े लंबे समय से आप देखते थे कि अफ्रीका के लोग परेशान थे, काले लोग जो थे, और ये गोरे लोग हर तरीके से इनका दमन कर रहे थे अश्वेत लोगों का। इन लोगों ने आज़ादी की कोशिश की तो इनके नेताओं को पकड़कर जेल में डाल दिया गया, अट्ठाईस सालों तक इनको जेल में रखा गया। और उसी के साथ साथ इसी काल अवधि में धीरे धीरे समय गुजरता चला गया। नाइनटीन नाइंटी फोर में आप लोग देखते हैं कि चुनाव हुए और उसमें नेल्सन मंडेला जी जीते और फिर वो देश के स्वतंत्र राष्ट्रपति बने और देश को आज़ादी प्राप्त हुई। अब यहाँ पर अगर आप लोग देखें दोस्तों कि उसी समय ये शुरू होती है गुजारिश कि भाई अफ्रीका का संविधान बनाया जाए। क्या किया जाए, ये जो देश बनेगा ना साउथ अफ्रीका, इसका एक संविधान होना चाहिए और इस संविधान के अंतर्गत, संविधान का मतलब कि देश को चलाने के नियम होने चाहिए। जैसे अंग्रेज चला रहे थे ऐसा नहीं होना चाहिए, अपनी मनमर्जी से चीज़ों को कर रहे हैं, जिसको पकड़ रहे हैं पकड़ रहे हैं और ये जो अश्वेत लोग हैं इनको दबा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब मुख्य तौर पर क्या होता है, आप देखते हैं कि एक प्रकार से डिमांड उठती है कि अफ्रीका के अंतर्गत संविधान बनाया जाए, नियम बनाए जाए और इतिहास और भविष्य दोनों का ध्यान रखा जाए। आप देखिए दोस्तों कि ये अफ्रीकी संविधान का प्रथम पृष्ठ आपके सामने यहाँ पर रखा गया है, we the people of South Africa इसे कहा जा रहा है। और एक तरह से आप लोग देखते हैं कि एक पवित्र समझौता, ये लोग एक प्रकार से एक समझौता तैयार करते हैं अफ्रीका के अंतर्गत और दक्षिण अफ्रीकी के तहत क्या करते हैं, हम एक दूसरे के साथ वादा करते हैं कि हम अपनी रंग भेदी जो नीति है उसको पूरे तौर पर समाप्त कर देंगे। तो दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत नाइनटीन नाइंटी फोर के बाद संविधान को निर्मित करने की उठती है मांग। उसके अंतर्गत ये कहा जाता है कि जो हमारा इतिहास रहा था जिसमें हमने अश्वेतों को दबाया था, ऐसा नहीं होगा, हमें भविष्य की ओर जाना है और भविष्य की ओर जाने के लिए हमें जो हमने जिस तरीके से अपने अश्वेतों को दबाया ऐसा नहीं होना चाहिए। देश सभी का है, चाहे गोरे हों या फिर काले, और सभी को क्या किया जाता है इसमें शामिल होना चाहिए और इतिहास को फिर से हम लोग नहीं दोहराएंगे। ये बात अफ्रीकी संविधान के अंतर्गत आप देखते हैं कि की जाती है। उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि ये अपने देश को मुख्य तौर पर क्या करते हैं, सभी लोगों के द्वारा वास्तविक अर्थों में समझाया जाता है, घोषणा पत्र दिया जाता है। एक एक तरीके से आप देखते हैं कि एक नोटिस बताया जाता है जिसमें बताया जाता है कि जो देश है दक्षिण अफ्रीका ये सभी का है, जो उस देश के अंतर्गत पैदा हुए हैं, जो उस देश के अंतर्गत रह रहे हैं, ये उस, उनका सभी का है, चाहे वो गोरे हों चाहे वो काले हों, ये देश सभी का है और सभी लोग इस देश के विकास में बहुत बड़ा योगदान देंगे, ये बात हमें दिखती है। चाहे वो श्वेत हो यानी कि गोरे हों, चाहे वो अश्वेत हो यानी कि काले हों, चाहे वो स्त्री हो चाहे वो पुरुष हो, ये मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि जो देश का संविधान था वो सभी के अधिकारों की बात करता है। उसके बाद आप लोग देखते हैं कि दो वर्ष तक चर्चा चलती है, दो सालों तक आप लोग देखते हैं कि चर्चा चलती है और फिर नाइनटीन नाइंटी फोर में जिस देश है ना, जिस देश की दुनिया भर में लोकतांत्रिक तौर तरीके के लिए निंदा की जाती थी, आप देखते हैं कि आज उसे फिर लोकतंत्र के बेस्ट मॉडल के तौर पर देखा जाता है ना, कि भैया नाइनटीन नाइंटी फोर से पहले दक्षिण अफ्रीका में लोकतंत्र तो था ही नहीं, सिर्फ गोरे लोग ही शासन कर रहे थे। लोकतंत्र में तो देश को चलाने में सबको रखा जाता है, लेकिन ऐसा था नहीं। लेकिन आप देखते हैं कि बड़ी लंबी जद्दोजहद के बाद दो साल तक मंथन किया जाता है और उसके बाद आप देखते हैं कि जब नाइनटीन नाइंटी फोर में चुनाव जीत जाते हैं मंडेला जी, उसके बाद दुनिया के सामने विश्व के मानचित्र पर एक नया देश हमें उभरता हुआ दिखता है, जहां पर नाइनटीन नाइंटी फोर से पहले दक्षिण अफ्रीका में लोकतंत्र बिल्कुल नहीं था। लेकिन नाइनटीन नाइंटी फोर में जब उन्होंने एक अच्छा संविधान बनाया जिसमें सबको अधिकार दिया, चाहे काले हों, गोरे हों, स्त्री हों या फिर पुरुष हों, और इन सभी के अधिकारों के जरिए इस देश के अंदर लोकतंत्र मजबूत हुआ। और ये सभी चीज़ हो पाई किस वजह से दोस्तों? एक बेहतरीन संविधान को निर्मित करने की वजह से। इस बेहतरीन संविधान की वजह से आप देखते हैं कि दक्षिण अफ्रीका तेजी से आगे बढ़ा। अब सवाल आप सभी के इस दिमाग में जरूर आ सकता है कि आखिर संविधान बनाने की जरूरत पैदा ही क्यों हुई, काहे को बनाया संविधान, ऐसे ही चला लेते देश को, है ना? ऐसा थोड़ी था दोस्तों। संविधान बनाने की कोई ना कोई तो वजह रही होगी। चलिए उसको हम लोग यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, किसी भी देश के अंदर जहाँ पर लोकतंत्र होता है, अब आपके सामने यहाँ पर एक शब्द रखा जा रहा है जिसे कहा जा रहा है लोकतंत्र। देखिए, ये जो लोकतंत्र शब्द है ये दो लोगों दो शब्दों से मिलकर बना है। एक तो कहा जाता है लोग, है ना, और दूसरा क्या कहा जाता है तंत्र। तंत्र का मतलब होता है शासन, ठीक है। तो लोकतंत्र का मतलब क्या है भैया जी? लोगों के द्वारा किया जाने वाला शासन। एक ऐसा देश जिसको उस देश के सभी लोगों के द्वारा चलाया जाता है, उसी को हम लोग डेमोक्रेसी या फिर लोकतंत्र कहते हैं। दक्षिण अफ्रीका में लोकतंत्र नहीं था नाइनटीन नाइंटी फोर से पहले। देश के सिर्फ मुट्ठी भर जो गोरे लोग थे वही चला रहे थे, अश्वेत लोगों को बहुत परेशान किया जा रहा था। तो मुख्य तौर पर आप लोग देखते हैं कि जहां पर भी लोकतंत्र होता है, जहां पर वास्तविकता में देश को चलाने में सबका साथ सबका विकास होता है, तो उस वहां पर हम लोग देखते हैं कि एक अच्छे संविधान की पूरे तौर पर हमें जरूरत पड़ती है। देश के अंतर्गत जो हमारी सरकार होती है, जो चुने हुए नेता लोग आते हैं, भैया जी इनके अधिकार क्या होंगे वो संविधान में लिखे होते हैं। हमारे देश में चुनाव होता है, हर पाँच पाँच साल के बाद हम लोग अपने नेता लोगों को चुनते हैं। ये नेता लोग अपनी मर्जी से काम कर सकते हैं। इन नेता लोगों के दिमाग में इनको बहुत शक्तियां दे दी जाती हैं भाई, लेकिन आप देखें कि इनको क्या काम करना है और उनकी शक्तियों पर भी कुछ ना कुछ तो विराम होना चाहिए ना, वरना तो ये नेता लोग अपनी मनमर्जी से काम करेंगे, देश के भलाई के नहीं देश के नुकसान के भी काम कर सकते हैं। इसीलिए आप देखते हैं कि संविधान का होना जरूरी है, जो ये बताता है कि आपके नेता लोगों के क्या अधिकार हैं और क्या क्या शक्तियां हैं। उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि ये जो सरकार है, ये जो आपके नेता लोग हैं, ये अपनी शक्तियों का दुरुपयोग नहीं कर सकते, है ना। कभी नेता लोग इतने सर्वशक्तिशाली ना समझने लगे अपने आप को कि वो अपनी शक्तियों का दुरुपयोग करने लगे। अगर मुख्य तौर पर संविधान होता है तो संविधान में बता दिया जाता है कि ये राष्ट्रपति हैं, ये इनकी योग्यता है, ये इनके काम है, अगर ये इन कामों को नहीं करेंगे, गलत तरीके से करेंगे तो इनको हटा देंगे। तो मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि देश के संविधान निर्मित होने की वजह से, मजबूत होने की वजह से, उपस्थित होने की वजह से नेताओं के ऊपर आप देखते हैं कि अंकुश लगा रहता है और वो संविधान के हिसाब से, नियम के हिसाब से कामों को करते हैं और हर नागरिक को अधिकार दिए जाते हैं। आपकी और मेरे पास, जो हम सभी लोग इस देश के अंतर्गत पैदा हुए हैं, जो इस देश के नागरिक हैं, उनके पास छह मौलिक अधिकार हैं। स्वतंत्रता का हुआ, है ना, समानता का हुआ, शोषण के विरुद्ध हुआ, अपने धर्म का प्रचार प्रसार करने का हुआ, है ना। तो आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर हमारे ये छह मौलिक अधिकार हमें मिले हुए हैं और इन मौलिक अधिकारों की वजह से ही आप देखते हैं कि हम देश में कहीं भी आ जा सकते हैं, कहीं भी कोई कार्य कर सकते हैं, कोई रोक टोक हमारे ऊपर नहीं है, है ना।
और अगर ये संविधान नहीं होता तो क्या हमें ये अधिकार मिलते? नहीं, तो हमें परेशान किया जा सकता था, हमें लूटा जा सकता था। तो ये संविधान ही है जिसने देश के हर गरीब से गरीब व्यक्ति को मुख्य तौर पर अधिकार दिए और इन्हीं अधिकारों की वजह से आप देखते हैं कि हर व्यक्ति अपने जीवन को सुचारू रूप से चलाता है। और एक अच्छे समाज में, किसी भी समाज में कोई भी देश एक अच्छा देश तभी बनता है जहां पर मौजूद सभी लोगों को सम्मान दिया जाता है। लोकतंत्र में सभी लोगों को सम्मान दिया जाता है, चाहे देश का अमीर से अमीर आदमी हो, चाहे देश का गरीब से गरीब आदमी हो, कानून की नज़र में, संविधान की नज़र में सबको समान माना जाता है, है ना। और इससे आप देखते हैं कि एक अच्छा समाज पैदा होता है, लोगों के नज़रिए में कानून की इंपॉर्टेंस बढ़ती है और इससे देश कहीं ना कहीं बहुत तेज़ी के साथ आगे बढ़ता है। अब संविधान के हमारे जो कुछ प्रमुख कार्य हैं दोस्तों, इसको एक एक कर कर हम लोग आप सभी के समक्ष डिस्कस करते हैं, ठीक है। चलिए, तो मुख्य तौर पर हम लोग देखते हैं कि दोस्तों अब साथ रहकर विभिन्न तरह के लोग क्या करते हैं, बीच में ज़रूरी भरोसा और सहयोग विकसित करते हैं। जब किसी देश के अंतर्गत, अब हमारे प्यारे भारत के अंतर्गत ही देखिए, हमारे भारत में अलग अलग धर्म के मानने वाले लोग हैं, हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, जैन हैं, पारसी हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जो किसी भगवान में, किसी खुदा में, किसी अल्लाह में नहीं मानते, है ना, नास्तिक लोग भी हैं। हमारे यहाँ भिन्न भिन्न भाषाएं हैं, हमारे यहाँ अलग अलग संस्कृतियाँ हैं, हमारे यहाँ अलग अलग आपको दिखता है कि दोस्तों कल्चर हमें दिख जाते हैं, अलग अलग धर्म है, अलग अलग भाषाएँ हैं, अलग अलग संस्कृतियाँ हैं। और आप देखते हैं कि ये सभी लोग अलग अलग धर्म, भाषा, संस्कृतियों से आने के बावजूद इकट्ठे रह रहे हैं, शांतिप्रिय तरीके से रह रहे हैं, क्योंकि इन सभी लोगों को एक दूसरे के ऊपर विश्वास है। आप देखते हैं कि संविधान के अंतर्गत लोग एक दूसरे के ऊपर भरोसा करते हैं और उनको एक दूसरे के ऊपर सहयोग और विश्वास होता है। उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि लोकतांत्रिक देशों में जहां पर संविधान बना होता है तो वहां पर जो सरकार होती है, सरकार का मतलब कि जो आपके नेता लोगों का ये जो समूह होता है, ये मुख्य तौर पर क्या करता है दोस्तों, ये मुख्य तौर पर जनता की भलाई के कार्य करता है, है ना। नेता लोग हमेशा नई नई सड़कों का, नए नए तरीके से नई नई चीज़ों पर काम करते हैं, क्योंकि उनको पता है भैया जी ये इनके काम है, वरना तो एक बार जीतने के बाद आराम से बैठ सकते हैं, है ना। लेकिन आप देखते हैं कि दोस्तों मुख्य तौर पर नेता लोगों को पता है कि उन्हें जनता के प्रति काम करना ही होगा, क्योंकि उनको चुनाव में दोबारा जाना है। तो मुख्य तौर पर संविधान कहीं ना कहीं देश के अंतर्गत विकास की भाव बागडोर को बढ़ाने में बहुत योगदान देता है। सरकार के जो अधिकार हैं कि किसी भी नेता लोगों के, राष्ट्रपति हुए, प्रधानमंत्री हुए, मुख्यमंत्री हुए, उनके क्या अधिकार होंगे, ये सभी हमारे संविधान में लिखा होता है और नागरिकों के भी अधिकार इसमें लिखे होते हैं। तो दोनों मिलकर एक दूसरे को क्या करते हैं, अच्छा बनाते हैं और एक अच्छे समाज के लिए, एक बेहतरीन समाज के लिए, जहां पर सबको, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, जाति का हो, भाषा का हो, किसी भी संस्कृति से आता हो, सबको साथ लेकर चलना ज़रूरी होता है। अगर ऐसा नहीं किया जाएगा तो लोग आपस में लड़ने लग जाते हैं और फिर स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तो जब दक्षिण अफ्रीका में सिर्फ गोरे लोग ऊपर जा रहे थे, गोरे लोग शासन को चला रहे थे, तो क्या दक्षिण अफ्रीका के अंतर्गत हालात अच्छे थे? नहीं, वहां पर झगड़ा हो रहा था, मतभेद हो रहा था। लेकिन जब आज़ादी प्राप्त हुई, अंग्रेज़ों को हटाया गया और मुख्य तौर पर जब देश में मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि संविधान को बनाया गया, सबको साथ लेकर चलने की बात की गई, तो फिर देश तेज़ी से आगे बढ़ता चला गया। तो एक अच्छे समाज के अंतर्गत ये ज़रूरी होता है कि वो देश के शासन में सबको शामिल किया जाए।
दोस्तों यहाँ तक तो हमने इस चैप्टर से संबंधित जो आपके महत्वपूर्ण प्रश्न रहे थे उनको एक एक कर कर डिस्कस किया, महत्वपूर्ण बिंदुओं को हमने एक एक कर कर डिस्कस किया। अब यहाँ से हमारे जो क्विज के क्वेश्चंस हैं उनको एक एक कर कर हम लोग समझने वाले हैं। सबसे पहला सवाल है कि दक्षिण अफ्रीका को किस शताब्दी में गुलाम बनाया गया था, ये आपसे पूछा जा रहा है, है ना। तो आप देखते हैं कि दोस्तों दक्षिण अफ्रीका को किस शताब्दी के अंतर्गत गुलाम बनाया गया। ऑप्शन ए जो है दोस्तों सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी के अंतर्गत आप देखते हैं कि इनके लोगों को गुलाम बनाना शुरू कर दिया गया था, इनको आ, इन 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 अश्वेत लोगों को कब्जा करना शुरू कर दिया गया था। अगला सवाल है कि दक्षिण अफ्रीका के महान नेता नेल्सन मंडेला कहाँ के नेता हैं, है ना। मैंने सवाल में ही आपको आंसर दे दिया। तो नेल्सन मंडेला अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस जो पार्टी थी उसके नेता थे और इन्होंने अफ्रीका में आज़ादी, दक्षिण अफ्रीका में आज़ादी की मांग की और ये जो रंगभेद की नीति थी इसका विरोध किया था, है ना। और इनको अट्ठाईस सालों तक फिर जेल में भी रखा गया था, रॉबिन आइलैंड में नाइनटीन सिक्सटी फोर से नाइनटीन फोर्टी फोर तक इनको लंबे समय तक जेल में रखा गया। दक्षिण अफ्रीका हमारा सही आंसर बनता है। अगला सवाल है, पूछा जा रहा है कि दक्षिण अफ्रीका कब स्वतंत्रता को प्राप्त करता है। चार ऑप्शंस हमारे सामने हैं दोस्तों, छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे, छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे या फिर पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे। हमारा जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए, दक्षिण अफ्रीका को आज़ादी मिलती है छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। अगला सवाल है, नेल्सन मंडेला के द्वारा जो पुस्तक लिखी गई थी, जो उनकी आत्मकथा थी, उसका नाम क्या था? लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, सत्य के प्रयोग, विंग्स ऑफ फायर या फिर मैं नास्तिक क्यों हूँ। चार ऑप्शंस हैं और हमारा जो सही सवाल है, आंसर है दोस्तों, नेल्सन मंडेला ने जेल के अंतर्गत जो पुस्तक को लिखा था, जो उनके जीवन के एक्सपीरियंस को लेकर थी, उसका नाम था long walk to freedom. Option A हमारा बिल्कुल सही बनता है। ठीक है, अगला सवाल है कि संविधान डैश की आवश्यकता है, संविधान की जरूरत है सरकार का निर्माण करने के लिए, सरकार का मतलब नेता लोगों का समूह बनाने के लिए। दूसरा, समाज के विभिन्न लोगों में समन्वय, समाज में जो अलग अलग धर्म, जाति, भाषा के लोग हैं उनको साथ लेकर चलने के लिए, सरकार की शक्तियों पर सीमाएं बनाने के लिए, नेताओं पर, नेताओं की जो शक्तियां हैं उन पर अंकुश लगाने के लिए कि नेता लोग अपनी मर्जी से काम ना करें, संविधान के हिसाब से काम करें, इसलिए संविधान की जरूरत है। उपरोक्त सभी कारण है ना कि सरकार का निर्माण हो, एक ऐसा समूह बने जो देश को चलाए, जी हाँ ये संविधान का काम है। और समाज में जो अलग अलग लोग हैं वो सभी एक दूसरे के साथ मिलकर रहें, ये भी संविधान का काम है। और सरकार जो हमारे नेता लोग चुने गए हैं उनकी शक्तियों पर सीमाएं लगाई जाएं, मुख्य तौर पर वो अपनी मनमर्जी से काम ना करें, वो कानून के हद में रहकर काम करें, ये सभी हमारी संविधान की आवश्यकता होती है। ऑप्शन डी जो है दोस्तों वो बिल्कुल सही बनता है, उपरोक्त सभी। हाँ, तो ये हमारी आज की क्लास की क्या रहे दोस्तों, मुख्य तौर पर आप लोग देखते हैं कि बिंदु रहे जिसके अंतर्गत हमने दक्षिण अफ्रीका के जो देश रहा उसकी पूरी कहानी को देखा कि वहां पर किस तरीके से संविधान को बनाने की बात उठती है, रंगभेद किस तरीके से वहां पर कार्य कर रहा था और इस रंगभेद की वजह से वहां पर जब संविधान आता है तो सबको साथ लेकर आगे बढ़ाने की बात की जाती है। आज की क्लास में संविधान क्या है ये देखा, रंगभेद से क्या तात्पर्य है ये समझा, दक्षिण अफ्रीका की जो आज़ादी की कहानी थी इसको हम लोगों ने पढ़ा, संविधान की आवश्यकता क्यों होती है इसको हमने जाना और संविधान के प्रमुख कार्यों को हमने एक एक कर कर आप सभी के सामने रखा। तो ये रही हमारी आज की क्लास। दोस्तों, हम आशा और उम्मीद करते हैं कि ये जो हमारी आज की क्लास रही है ये आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा रुचिकर रही होगी, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग रही होगी। We will meet in our next class. हम लोग आप सभी के साथ मुलाकात करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत, और उसमें हम लोग मुख्य तौर पर संविधान निर्माण का ये जो हमारा लेक्चर नंबर टू होगा उसको आप सभी के साथ डिस्कस करेंगे, और भारत का संविधान किस तरीके से बना, भारतीय संविधान को बनाने में किन किन लोगों का क्या क्या योगदान रहा, आज़ादी से पहले ही भारतीय संविधान को बनाने की कोशिश हो गई थी, कैसे हुई थी, किन लोगों ने क्या योगदान दिया था, उसको हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत करेंगे डिस्कस। तब तक आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।